Hello friends, welcome to Quant Study. आज का हमारा चैप्टर है सीरीज़, जिसका हम करने जा रहे हैं पार्ट वन। सीरीज़ चैप्टर जो है ये दो टाइप्स पे डिपेंड करता है, एक है नंबर सीरीज़, दूसरी है अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़। और आज हम करने जाएंगे इसका टाइप वन जो कि है नंबर सीरीज़। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव है। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। तो शुरू करते हैं हमारे नंबर सीरीज़ का पहला क्वेश्चन। देखिए, नंबर सीरीज़ यानी इसमें नंबर्स की इन्वॉल्वमेंट होगी और जहाँ पर भी नंबर्स इन्वॉल्व होंगे यानी कि वहाँ पे मैथमेटिकल ऑपरेशंस लगेंगे। हमारे पास चार ही मैथमेटिकल ऑपरेशंस हैं, यानी कि plus, minus, multiplication and subtraction and division. तो इन चार मैथमेटिकल ऑपरेशंस के बेसिस पर हम सारी कैलकुलेशंस करेंगे और जो भी है सीरीज़ के जो भी पैटर्न होगा वो हम फॉर्म करेंगे और बताएंगे कि नेक्स्ट सीरीज़ का जो नंबर होगा वो क्या होगा। ठीक है, तो ये रहा हमारा पहला क्वेश्चन, zero six twenty four sixty one twenty two hundred ten हमें नेक्स्ट नंबर बताना है। अब बेसिकली सीरीज़ में होता क्या है, आपको एक नंबर्स या अल्फ़ाबेट्स की सीरीज़ दी होगी, उनके बीच में कुछ गैप होगा, उसी गैप का पैटर्न हमें डिकोड करना है और उस पैटर्न के बेसिस पे हमें नेक्स्ट नंबर फाइंड करना है। अब यहाँ पर दिया है zero six twenty four sixty one twenty two hundred ten. अब मैंने आपको बताया कि इसमें हम चार ही मैथमेटिकल ऑपरेशंस यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यूजुअली हम क्वेश्चंस में क्या करते हैं, हम देखते हैं कि गैप कितना बन रहा है। इस क्वेश्चन में देखिए पहले ज़ीरो से छः में है छः का गैप, छः से चौबीस में अठारह का, फिर है आई गेस थर्टी सिक्स का, फिर है साठ का, और ऐसे ही इंक्रीज़ हो रहा है एक्सपोनेंशियली। एक्सपोनेंशियली मतलब कि एक डेफिनेट गैप, एक फिक्स्ड गैप पे नहीं इंक्रीज़ हो रहा, पहले कम गैप है, फिर ज़्यादा, फिर और ज़्यादा, फिर और ज़्यादा, फिर और ज़्यादा। ठीक है, ऐसे पैटर्न जब भी इंक्रीज़ होता है तो हम माइनस करने के बजाय हम मल्टीप्लिकेशन वाले पे आते हैं। आप इसे प्लस एडिशन या सब्ट्रैक्शन वाले मेथड से भी कर सकते हैं। अगर आप देख लीजिए ज़ीरो से सिक्स के बीच में छः का गैप है, वैसे ही छः से चौबीस के बीच अठारह का, चौबीस से साठ के बीच छत्तीस का, साठ से एक सौ बीस के बीच साठ का, और एक सौ बीस से दो सौ दस के बीच नब्बे का। तो इन गैप पे भी आप काम कर सकते हो। पर मैंने क्या किया, मैंने देखा कि ये सारे नंबर जो हैं छः के टेबल में आते हैं, तो पहले मैंने इन नंबर्स को छः से डिवाइड कर दिया। क्यों? ताकि मेरी सीरीज़ जो है थोड़े छोटे नंबर्स में कन्वर्ट हो जाए। तो ये रहा वही लॉजिक, सिक्स इंटू जीरो जीरो है, six into one one, six into four twenty four, six ten ज़ा सिक्सटी, सिक्स ट्वेंटी ज़ा वन ट्वेंटी, सिक्स थर्टी फाइव ज़ा टू हंड्रेड टेन। अब मैं सिर्फ इन नंबर्स पे काम करूंगा, यानी कि ज़ीरो वन फोर टेन ट्वेंटी और थर्टी फाइव पे काम करूंगा। <clears throat> अब मैं इनमें एडिशन या सब्ट्रैक्शन, अब देखिए ज़ीरो से सिक्स में आप एडिशन सब्ट्रैक्शन करते तो आपके पास सिक्स का गैप आता, सिक्स से ट्वेंटी फोर में अठारह का, और ऐसे ही गैप इंक्रीज होता जाता। तो मैंने क्या किया, मैंने कुछ नहीं किया, मैंने बस बड़ी बड़े बड़े नंबर्स का गैप के बजाय मैंने सब टर्म्स को छः से डिवाइड कर दिया ताकि मेरा जो गैप आए वो छोटा छोटा हो जाए। ठीक है, एंड में जो भी पैटर्न बनेगा हम सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा फाइनल नंबर आ जाएगा।
तो अब देखिए ज़ीरो से वन के बीच वन का गैप, वन से थ्री के बीच थ्री का, फोर से टेन के बीच छः का, टेन से ट्वेंटी के बीच दस का और ट्वेंटी से थर्टी फाइव के बीच पंद्रह का। अब हम इन्हीं नंबर पे अगर ध्यान दें तो आप देखोगे कि एक और तीन के बीच दो का गैप है, तीन और छः के बीच तीन का, वैसे ही छः और दस के बीच चार का, दस और पंद्रह के बीच पाँच का, तो पंद्रह और नेक्स्ट नंबर के बीच में कितने का गैप होना चाहिए? छः का। जब पंद्रह में हम छः ऐड करेंगे हमारे पास आ जाएगा इक्कीस। ये इक्कीस हम थर्टी फाइव में ऐड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा फिफ्टी सिक्स। पर क्या फिफ्टी सिक्स हमारा फाइनल आंसर है? नहीं। हमने क्वेश्चन के स्टार्टिंग में क्या किया था, सब नंबर्स को छः से डिवाइड कर दिया था। हमने ऐसा किया था ना कि सिक्स इंटू ज़ीरो ज़ीरो है, सिक्स इंटू वन वन है, सिक्स इंटू फोर ट्वेंटी फोर है। फिर हमने वही वाले नंबर्स लिए थे जैसे ज़ीरो वन फोर लिए जो सिक्स से मल्टीप्लाई हो रहे थे और हमारी ऊपर वाली सीरीज़ क्वेश्चन में जो दी है वो फॉर्म हो रही थी। तो उसी पैटर्न को कंटिन्यू करते हुए हम फिफ्टी सिक्स को भी सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, हमारे पास फाइनल नंबर आ जाएगा। देखिए six into zero, six into one, six into four, six into ten, यही नंबर मैंने नीचे लिखे हुए हैं zero one four ten twenty thirty five. और अब हमारा नेक्स्ट नंबर है फिफ्टी सिक्स जिसे हम करेंगे सिक्स से मल्टीप्लाई। जब आप सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आएगा थ्री हंड्रेड एंड थर्टी सिक्स। अब इसको करने की एक शॉर्ट ट्रिक ये भी है कि जब आप सिक्स इंटू सिक्स करोगे तो आपको दिख जाएगा कि आपका यूनिट डिजिट जो है वो सिक्स ही आएगा, क्योंकि सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स होता है तो थ्री कैरी ऑन चला जाता है, पर हमें थ्री से फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे ही आपने fifty six, fifty six into six किया, आपके पास six into six unit digit six आया। आपने ऑप्शन चेक किए, आपके ऑप्शन में सिर्फ एक ही ऑप्शन था जिसका यूनिट डिजिट सिक्स आ रहा था, वो था ऑप्शन सी। तो ऑप्शन सी आ जाएगा आपका करेक्ट आंसर। तो हमारा आंसर आ गया थ्री हंड्रेड एंड थर्टी सिक्स। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Four six twelve fourteen twenty eight thirty. अब देखिए इसका लॉजिक क्या है कि फोर और सिक्स में दो का ऐड हो रहा है, सिक्स और ट्वेल्व में दो की मल्टीप्लिकेशन हो रही है, ट्वेल्व और फोर्टीन में दो का ऐड हो रहा है, वैसे ही फोर्टीन और एटीन में दो की मल्टीप्लिकेशन हो रही है, ट्वेंटी और एट और थर्टी में दो का ऐड हो रहा है। तो थर्टी के नेक्स्ट नंबर जो होगा उसमें क्या होगा, दो का ऐड होगा या दो का मल्टीप्लाई होगा? पैटर्न देखिए, plus two multiply by two, plus two multiply by two, plus two, तो नेक्स्ट होगा मल्टीप्लाई बाय टू। जब हम थर्टी को टू से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास आएगा सिक्सटी और वही होगा हमारा answer, option B is our answer sixty. अब आया next question one three three six seven nine question mark twelve and twenty one. तो अब इस क्वेश्चन में आप लॉजिक लगा के देखिए कि पहले हम एडिशन का लॉजिक लगा के देखते हैं कि वन और थ्री में दो का गैप है, थ्री और थ्री में एक का भी नहीं है, सिक्स और सेवन में एक का गैप है, तो नाइन और क्वेश्चन मार्क में किसका गैप होगा। जब हमने ये लॉजिक लगाया तो देखा कि plus two zero three one two, ये कुछ सेंस बन नहीं रही है, ठीक है। तो मतलब हमारा जो ये एडिशन सब्ट्रैक्शन वाला जो था वो नहीं लगेगा। अब हमारे पास क्या बचा, अब हमारे पास बचा मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन, वो लगा के देखेंगे हम। तो हम देखेंगे कि वन से अगर हमें थ्री जाना है तो वन को हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, हमारे पास थ्री आएगा। वैसे ही थ्री में अगर हम वन मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री आएगा। नेक्स्ट थ्री में हम टू मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स आएगा। अब सिक्स के टेबल में सेवन तो आता नहीं है, तो हमने क्या किया, सिक्स इंटू वन लिया, प्लस वन कर दिया सेवन। अब हमने into three into one into two into one plus one, इसका भी कोई लॉजिक नहीं बना। तो यानी कि मल्टीप्लिकेशन जो साथ साथ वाले नंबर्स की है वो भी गलत हो गई, क्योंकि वो भी सेट नहीं बैठी। तो अब क्या करें, अब हमारे पास थे ही चार लॉजिकल ऑपरेशन, प्लस माइनस का भी गलत हो गया, मल्टीप्लिकेशन डिवीजन का भी गलत हो गया। तो ऑब्वियस सी बात है कि हम कुछ ना कुछ गलत कर रहे हैं। अब हम इन नंबर्स को साथ साथ में मल्टीप्लाई करने के बजाय या ऐड या सब्ट्रैक्ट करने के बजाय हम ऑल्टरनेटिव आएंगे, यानी हम काम करेंगे one three seven question mark twenty one ऐसे पे, ठीक है। तो हमने देखा कि one three seven question mark twenty one हमारे पास आ गई सीरीज़। दूसरी सीरीज़ बनती थी कि थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व, तो उसको हमें करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। क्यों? क्योंकि हमें हमारा क्वेश्चन मार्क जो था वो पहले ही पहले वाली सीरीज़ में मिल गया। तो हम करेंगे वही, सबसे पहले हम एडिशन सब्ट्रैक्शन वाला करके देखेंगे, यानी हम गैप ढूंढेंगे। वन से थ्री के बीच में है टू का गैप, थ्री से सेवन के बीच में है फोर का गैप। अब हमने देखा कि पहले टू का गैप आ रहा है, फिर फोर का गैप आ रहा है। अब यहाँ पे दो पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं, या तो दो दो नंबर की एडिशन हो रही है या डबल होते जा रहे हैं नंबर, यानी टू से फोर हुआ, फोर से एट हो सकता है, या अगर दो नंबर की एडिशन हो रही है तो फोर से सिक्स हो सकता है। तो हम ये दोनों नंबर्स के चांसेस लेंगे और इन्हें एक एक करके ट्राई करेंगे। जब आप सेवन में सिक्स ऐड करोगे आपके पास आएगा तेरह, यानी कि दो दो नंबर के एडिशन वाले पैटर्न के हिसाब से हमारा तेरह में जो है वो आठ ऐड होना चाहिए था, ठीक है। तो तेरह में आठ होगा तो इक्कीस आएगा, बिल्कुल तेरह में आठ होगा तो इक्कीस आ जाएगा। तो हमारा जो था, जो हमने प्लस सिक्स हमने जो दो दो नंबर ऐड करने वाला पैटर्न हमने पकड़ा, हमारा वही पैटर्न सेट बैठ गया और हमारे पास आ गया हमारा आंसर जो कि है थर्टीन ऑप्शन बी में। तो हमने दूसरे वाले पैटर्न पे हाथ ही नहीं डाला। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। One two three four five four three two, one two three four five four three two three four five four three two three four five four, ठीक है। ये हमारा क्वेश्चन है, हमें नेक्स्ट नंबर निकालना है। अब आप देख सकते हैं कि जैसे जैसे नंबर ये सीरीज़ आगे बढ़ती जा रही है वैसे वैसे ये छोटी होती जा रही है। अब सबसे पहले आप चीज़ देखोगे कि ये एक नंबर सब इसमें से निकल रहा है या फिर दो नंबर्स निकल रहे हैं। तो आपने देखा one two three four five four three two, इसमें है आठ number. One two three four five four three, इसमें है सात number. Two three four five four three, इसमें छः, यानी कि एक एक नंबर निकलता जा रहा है। तो हमारा जो फाइनल आंसर होगा वो चार नंबर का ही होगा और हमारे ऑप्शन में चारों ऑप्शन भी चार चार नंबर ही हैं, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट अपना लॉजिक अप्लाई करके देखेंगे कि हमने देखा one two three four five four three two और नेक्स्ट नंबर से जब हमने कंपेयर किया one two three four five four three से, तो हमने देखा कि उसमें टू नहीं था। ये रेड में देख रहे हैं टू, ये नेक्स्ट वाली नंबर सीरीज़ में नहीं है। तो पहले तो हमारा टू ड्रॉप हो गया।
अब नेक्स्ट वाली नंबर सीरीज देखी हमने कि one two three four five four three, और उसके नेक्स्ट वाली नंबर सीरीज देखी two three four five four three, तो हमने देखा कि इस वाली में से वन ड्रॉप हो रहा है। सिमिलरली नेक्स्ट पे देखा हमने कि थ्री ड्रॉप हो रहा है। इस पैटर्न को फॉलो करें तो सबसे पहले लास्ट नंबर ड्रॉप हो रहा है, फिर फर्स्ट नंबर ड्रॉप हो रहा है, फिर लास्ट नंबर ड्रॉप हो रहा है। तो इस पैटर्न को फॉलो करें, हमारे इस वाले नंबर पे फर्स्ट नंबर ड्रॉप होना चाहिए, यानी कि टू ड्रॉप होना चाहिए। जैसे ही टू ड्रॉप होगा हमारे पास क्या नंबर्स बचेंगे, थ्री फोर फाइव फोर, ठीक है। तो थ्री फोर फाइव फोर हमारे क्लियरली हमें दिख रहे हैं ऑप्शन बी में, और यही था हमारा इस क्वेश्चन का लॉजिक। आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, nine eighty six, nine fifty, nine twenty five, nine hundred nine और नाइन हंड्रेड, ठीक है। हमें नेक्स्ट नंबर बताना है, तो आपको दिख रहे हैं ये सारे क्लियरली नाइन हंड्रेड की रेंज में है। तो अगर हम सब्ट्रैक्शन वाला ट्रिक अपनाएँ तो उससे भी हमारा आंसर आ सकता है। अगर इन नंबर्स का गैप बड़ा बड़ा होता, फॉर एग्जांपल नाइन एटी सिक्स, फिर होता नाइन फिफ्टी, फिर होता सीधा सीधा एट हंड्रेड समथिंग, फिर होता सेवन हंड्रेड समथिंग, फिर होता थ्री हंड्रेड समथिंग, तो हमें पता चल जाता कि ये नंबर सब्ट्रैक्ट नहीं हो रहे हैं, ये नंबर डिवाइड होते जा रहे हैं। तो उसमें हम मल्टीप्लिकेशन डिवीजन वाला मेथड लगाते। इसमें हमारे दिख रहा है कि नंबर्स के बीच का जो डिफरेंस है वो कम है, इसीलिए हम शुरुआत करेंगे एडिशन सब्ट्रैक्शन से। अगर ये वाला पैटर्न नहीं लगेगा तो हम ऑफ कोर्स मल्टीप्लिकेशन पे ही आएंगे, पर फिलहाल के लिए हम स्टार्ट करेंगे एडिशन सब्ट्रैक्शन से। तो 986 से अब जब हम 36 माइनस करेंगे तो हमारे पास आएगा 950। वैसे ही 950 से 25 माइनस करेंगे तो हमारे पास आएगा 925। 925 से 909 माइनस करेंगे आएगा 16। 909 से 900 माइनस करेंगे तो आएगा 4। तो आप एक चीज़ देख सकते हैं कि आपके पास दो पैटर्न आ जाते हैं। अब आप इनको भी माइनस कर सकते हो, ठीक है। अगर आप इनको माइनस करोगे तो देखोगे 36 और 25 में 11 का गैप है, वैसे ही 25 और 16 में 9 का गैप, 16 और 9 में 7 का गैप। तो नेक्स्ट नंबर जो होगा उसमें और 9 में 5 का गैप होना चाहिए। तो नेक्स्ट नंबर क्या आएगा, चार आएगा। जैसे ही नेक्स्ट नंबर चार आया, आपने देखा कि 900 में से हमें चार माइनस करना है, हमारा आंसर आ गया 896, जो कि था ऑप्शन ए। ये आ गया पहला तरीका कि आपने एक बार गैप निकाला, फिर फिर से गैप निकाला। इसके बजाय आप एक और चीज़ भी कर सकते हैं। अगर आपने ध्यान दिया तो आप देख सकते हैं कि 36 जो होता है सिक्स का स्क्वायर होता है, वैसे ही 25 फाइव का स्क्वायर, 16 जो है फोर का स्क्वायर और थ्री नाइन जो है वो होता है थ्री का स्क्वायर। तो हमारी नेक्स्ट टर्म क्या आएगी, नेक्स्ट टर्म आएगी टू का स्क्वायर। तो टू का स्क्वायर क्या होगा, वो होगा माइनस फोर। जब नाइन हंड्रेड में से आप फोर माइनस करोगे तो आपके पास क्या आंसर आएगा, एट नाइन्टी सिक्स। आप दोनों तरीकों से कर सकते हैं। अगर आपको ये चीज़ स्ट्राइक नहीं हो रही कि ये स्क्वायर्स हैं, परफेक्ट स्क्वायर्स हैं, तो आप सीधा सीधा सब्ट्रैक्शन भी कर सकते हैं और नंबर का गैप भी निकाल सकते हैं। अगर आपको देखते ही पता चल रहा है कि ये स्क्वायर्स हैं तो आप सीधा सीधा नेक्स्ट नंबर देख सकते हैं जिसका जो स्क्वायर बनने वाला है। तो 900 में से हमने 4 माइनस किया, हमारे पास 896 आ गया, जो कि था ऑप्शन ए।
इसी के साथ हमारा जो पहला पार्ट आ गया सीरीज़ का, जिसमें हमने नंबर सीरीज़ पढ़ी, वो कंप्लीट होता है। कल हम पढ़ेंगे अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़, जो कि होगा हमारा पार्ट टू। जैसे क्वेश्चन हमने आज किए JKSSB class IV में, वैसे ही क्वेश्चन आते हैं, इससे ऊपर का डिफ़िकल्टी लेवल नहीं आता है। तो आपको इस चीज़ की बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि इससे गंदे लेवल का क्वेश्चन तो नहीं आएगा, क्योंकि मैंने ये वीडियो लेक्चर बनाने से पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को एक बार कंसल्ट किया था, उनके क्वेश्चंस देखे थे, उनका डिफिकल्टी लेवल देखा था, तो वो इसी डिफिकल्टी लेवल के थे, इसके ऊपर का कोई भी क्वेश्चन नहीं आया हुआ था। तो आप बेफिक्र होकर हमारे कंटेंट पर ट्रस्ट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो समझ आई, अच्छे से समझ आ गई, सारे कंसेप्ट पता चल गए, कौन कौन से ऑपरेशन आपको कब कब यूज़ करने हैं, ये सब समझ आ गया, तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। Thank you.